अब हम आपको बताने जा रहे हैं कि LPG Slender पर मिलने वाली सबसीडी को सरकार द्वारा खत्म करने का प्लान जी हाँ तो अब हम आपको बताने जा रहे हैं कि सरकार ने तेल विपणन कंपनियों की ये बात मान लिये है जिसमें तेल विपणन कंपनियों ने सरकार को ये सरकार से मांग गरी थी कि जो सिलेंडर की कीमत है वो हर महीने जो है चार प्रती के सिलेंडर के साफ से बढ़ा दी जाए और सबसीडी में कटोंती की जाए तो सरकार ने अब इस दिसा में कदम बढ़ा दिया है और सरकार 2018 तक यहां पे सबसीडी के यानि कि सिलेंडर पर मिलना रही सबसीडी को पूरी तरह ते खत्म करने का प्लान बना रही है और क्योंकि इसके तहर सरकार ने एक कदम उठा दिया है जिसमें 4 रुपे प्रती सिलेंडर के साफ से हर महिने आपके सिलेंडर पर कॉस्ट बढ़ जाएगी यानि कीमत बढ़ेंगी और उसके कारण दीरे दीरे 2018 तक आपकी सबसीडी लगबग बिलकुल खत्म हो जाएगी लेकिन यहां पर आपको किसी भी तरह की चिंता करने की ब हमारे देश के उन लोगों तक जिन लोगों तक गैस के करनेक्शन नहीं है उन्हें वो अपनी उज्वल योजना के तहत उन गरीब लोगों के घरो तक नए गैस के करनेक्शन उपलब्द कराने में करेगी और सरकार ने 2018 तक ये प्लान मनाया है कि पुएदेश में कम से कम 55 90% ऐसे घर जिनके पास अभी कुछ ऐसे घर है जहां सिलेंडर नहीं है तो सरकार के प्लान है कि 2018 तक 95% घरों तक सिलेंडर के नए कनेक्शनों को पहुचा दिया जाए जिसके लिए सरकार 30,000 करोड रुपे तक का खर्च करने का प्लान बना रही है और इसी के तहस सरकार ने ये कदम उठाया है और तेल इप्रन कंपनियों की मांग थी कि यहां पे सिलेंडर में प्रती मंत जो है यानि हर महीने जो है कॉस्ट बढ़ाई जाए तो यहां पे 4 रुपे प्रती सिलेंडर के साफ से अब हर महीने आपके सिलेंडर की कीमते बढ़ेंगी जिससे धीरे धीरे आपकी सब्सिडी कम होती जाएगी और 2018 तक शायद ये पूरी तरह खर्थम हो जाए जिससे आपके और जितने भी भाई ये भैन जितने भी आपके या हमारे ऐसे लोग जिनके आभी तक गैस के नए कनेक्शन नहीं है तो उनको भी नए गैस के सिलेंडर उपलब दो सकें उन पैसों का सरकार ऐसे कारिक्रों में यूज़ करने वाली है और ये एक देश के विकास के लिए भी बहुत जरूरी है कि हर घर में ही एक नया आधूनिक इधन यानि के लपीजी सिलेंडर हो जिससे लोगों को चूला खूगने से कम से का हमारे देश में लगबग लगबग सभी लोगों को इस सिराहत मिल जाए तो हम जैसा सुप पा रहे हैं ऐसे हमारे भाई और प्रियेजन जितने भी हमाई देश में लोग हैं सभी को ये सुलदा मिल सके तो इस दिसा में सरकार में बहुत अच्छा कदम उठाया है और हमें इस कदम को पॉजिटिव देखते हुए इसकी सराना करनी चाहिए क्योंकि कि सरकार अब इन पैसों का हमारे जो भाई जिनके घर में स्रेंडर नहीं है जो माता भेने अभी तक चूले का प्रियोग करती है तो उनके घर तक भी नए स्रेंडर के कनेक्शन पहुंचें और इसके लिए ये जरूरी है कि सबसीडी हम लोगों को या तो छोड़ देनी चा उपाएगा तो सरकार के इस कदम के लिए हम सभी को उनका ठैक्स करना चाहिए ताकि हमारे सभी लोगों को जितने भी हमारे भाई या मित्रे बहने हैं उनको स्वच इधन प्राप्त हो सके और आपको ये मेरा वीडियो कैसा लगा तो आप इसको जरूर्स लाइक किजेगा चैनल को सब्सक्राइब किजेगा और बड़ी हुद कीमतों से आपको घबराने की बिल्कुल भी जरूर्वत नहीं है क्योंकि सरकार ने यहां पे कंपनिय द्वारा जो जुलाई में कीमत बढ़ाई गई थी 32 रुपे 14.2 किलोग्राम सिलेंडर की कीमत 32 रुपे लगों बढ अभी नहीं पढ़ने वाला लेकिन हाँ अब आपको सबसीड़ी छोड़ने का मन बना लेना चाहिए ताकि आपके और भाई भेनों को भी जिनके घर में सिलेंडर नहीं है उन तक पहुंच सकें तो यह भी आपका एक देश के विकास में एहम योगदान होगा सो थैंक्स आप अपने मित्रों को वट्साप फेस्बुक ट्विटर पे मेरे इस इंफर्मेशन को फॉर्वर्ड करते रहे और सब्सक्राइब करते रहे आइकन को बैल को प्रेस कर से रहे रहे तो थैंक्यू हैवे नेस्ट ये